जो आज तक कभी हुआ नहीं, जो करने का किसी ने सोचा नहीं, वो अब केके पाठक कर रहे हैं। एक दो नहीं, लाखों पर कारवाई, बीजेपी भयानक सदमे में कह रहें ऐसा कोई कैसे कर सकता है। निती स्टेजस्वी भी केके पाठक के सपोर्ट में बोल दिया, बस सिक्षा सुधारिये, बाकी हम देख न लेंगे। इसे लेकर बीजेपी ने पूछा है कि बच्चों के नाम जोड़ना है या काटना, सरकार क्या करना चाहती है। उधर जदियू का कहना है कि बीजेपी सिर्फ नुक्स निकानना जानती है, उनका यही काम है। श्रिक्षा विभा की इस कारवाई पर भारतिये जनता पार्टी ने सवाल उठाए है, बीजेपी ने पूछा कि आखिर कब सही थे, पहले या अब, वही भाजपा के बयान पर जदियू ने पलटवार किया है। जदियू ने कहा है कि बीजेपी को हर काम में परिशानी है, पार्टी प्रवक्ता अब इस एक जहा ने कहा कि बीजेपी निगेटिव पॉलिटिक्स में विश्वास रखती है, सरकार जो काम करती है, उसी में नुक्स निकालते हैं। जाजी रहने पर नाम काटे जाने का सिलसिला जारी है, सरकार ने क्लास एक से बरामी तक तकरीवन एक लाग पचास हजार छात्रों का नमांकन रद कर दिया है। क्लास के हिसाब से पाचवी के बच्चे के नाम सबसे जादा कटे हैं। सिक्चा विभा की रिपोर्ट कहती है कि सबसे अधिक परसिम चमपारन में 10,946 छात्र छात्राओं का नाम काटा गया है। एक दिन यानि 15 सितंबर को बिहार के विभिन जिलों में 25,423 स्टुडेंट्स के नामांकर रद किये गए हैं। वही क्लास पाजमी के सबसे अधिक 21,145 बच्चों के नाम स्कूल के रजिस्टर से हटाए गये हैं। दरसल यह सब सिक्चा विभाग के अपर मुख्य सचिब केके पाठक के आदेश के बाद सुरू हुआ है। उन्होंने DM को निर्देश दिया था कि चातर और चातराएं लगतार 15 दिनों तक बिना बताएं स्कूल से गैर हाजीर रहते हैं तो उनका नामांकर रद कर दिया जाए। अगर कोई चातर चातरा तीन दिनों तक लगतार अनुपस्तित है तो उन्हें प्रधाना अध्यापक की तरब से नोटिस दिया जाए। जबकि उनका दाखिला बिहार के सरकारी स्कूलों में है।